नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ साक्षी झा। देखिए, पहले चरण की जो मतदान होनी है वो 19 अप्रैल से शुरू हो जाएगी और इसके बाद से ही हम आपको आज सी वोटर्स का जो सर्वे है वो हम बताने वाले हैं, जो कि काफी चौंकाने वाला है। एनडीए की तरफ से वो पांच सीट जिस पर कमल ना खिलने की आशंकाएं जताई जा रही है। कहा जा रहा है कि इंडिया गठबंधन भी उस सीटों पर जो है काफी मजबूती से काम कर रहे हैं। तो क्या सी वोटर्स का सर्वे है, आइए हम आपको बताते हैं इस वीडियो में। लोकसभा चुनाव का माहौल है, bihar में 40 सीटों पर भी एनडीए और इंडिया गठबंधन के दल पूरा जोर लगा रहे हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी bihar के दौरे पर दौरा कर रहे हैं। वहीं मोदी के हनुमान यानी Chirag Paswan से लेकर एनडीए के साथी नीतीश कुमार, जीतन राम मांझी और उपेंद्र कुशवाहा भी पूरा जोर लगा रहे हैं, जबकि इंडिया गठबंधन की ओर से तेजस्वी यादव मैदान में मोर्चा संभाले हुए हैं। वहीं लोकसभा चुनाव के पहले चरण की वोटिंग 19 अप्रैल को होगी। इसके पहले जो है सी वोटर की ओपिनियन पोल ने Chirag Paswan को लेकर चौंकाने वाला आंकड़ा पेश किया है। बता दें कि सी वोटर ओपिनियन पोल में Chirag Paswan की पार्टी लोजपा रामविलास अपनी सभी पांच सीटों पर जीत दर्ज कर सकती है। एनडीए ने सहयोगी Chirag Paswan को पांच सीटें दी हैं। ओपिनियन पोल के अनुमान के मुताबिक Chirag Paswan अपनी पांचों सीटों जैसे हाजीपुर, वैशाली, समस्तीपुर, खगड़िया और जमुई में BJP के लिए कमल खिला सकते हैं। वहीं बात करें bihar एनडीए की तो एनडीए 40 में से 33 सीटें जीत सकती है, जबकि इंडिया गठबंधन को 6 से 7 सीटें मिलने का अनुमान है। रामविलास के राष्ट्रीय अध्यक्ष Chirag Paswan इस बार अपने पिता की सीट हाजीपुर से लोकसभा चुनाव लड़ रहे हैं। वहीं अपनी जमुई सीट से Chirag Paswan ने अपने जीजा अरुण भारती को मैदान में उतारा है, जबकि समस्तीपुर से जेडीयू कोटे से मंत्री अशोक चौधरी की बेटी शांभवी चौधरी को Chirag Paswan ने प्रत्याशी बनाया है। वहीं Chirag Paswan ने खगड़िया सीट से राजेश वर्मा को मौका दिया है। बता दें, बात करें वैशाली सीट की तो वहां से जो वैशाली सीट से चुनाव जीत चुकी वीणा देवी को फिर से मैदान में उतारा है। बता दें, लोजपा में टूट के दौरान वीणा देवी Chirag Paswan के चाचा पशुपति पारस के साथ थी। बाद में वीणा देवी ने पाला बदला और Chirag Paswan के साथ हो गई। पहले चरण के लिए चुनाव प्रचार 17 अप्रैल को खत्म हो रहा है। इससे पहले सी वोटर्स ने जो है देश भर में आखिरी ओपिनियन पोल किया है। 11 मार्च से 12 अप्रैल तक किए गए इस सर्वे में सत्तावन हजार पाँच सौ छियासठ लोगों की राय ली गई है और वहीं सर्वे में सभी 543 सीटों को कवर किया गया है। Chirag Paswan की वो पांचों सीट जहां से कमल खिलेगा या नहीं खिलेगा वो तो मतदान के बाद ही पता चलेगा, लेकिन जो ओपिनियन पोल कह रही है वो उनका सर्वे हमने आपको बताया और News4Nation लगातार फील्ड में भी जाकर आपको लोगों के ओपिनियंस बता रहे हैं। फिलहाल आपके इस वीडियो पर क्या राय है हमें कमेंट करके जरूर बताएं और ऐसे ही तमाम खबरों से अपडेट रहने के लिए देखते रहें News4Nation.